अलो अरो फ्राद यूंट तो ग्रेड ट्यूवल फिजिक्स को किमिकल इफेक्ट अब करेंट पड़े रहा थिूँँ अरो देशके आज आमें पार्ट्ट्टू यहां नागा रहा हुँँ ए पार्ट्ट्टू अजी माजे आमें पारेफले जलो अफ इलक्ट्रोलाईसिस को यो दू इतानिएम भारो निकाले अब दू जो अब गाले तो आपना फोरा इसाने फॉर्म चैंज भारो उसाने इसे च्योंडे बुछा हो हमाने अलिए जो पडी शुचेंज हो जाए राखो आए से जीए बुस्टारी बुस्तारी पुस्तार घुमेह, जो डिस बुस्तारी चेंज होदे, डिफिनेशन मजा ले मिला होदे, मिला होदे, मिला होदे, यह तो फॉर्म समा आयवड गाया, so let's get back to the topic, Faraday's law of electrolysis, so Faraday's law of electrolysis में दुईटा नियाम अरोशा, रा पहिलो नियाम केशा बने, the mass of substance liberated or deposited on an electrode during electrolysis is directly proportional to the quantity of charged pass through the electrolyte, सो यहले की बन्दर है, यह लो अले बांदा हैरे, simple term समा बुजणू परदा, तपाईले यह धी धेरे amount of electricity पठाउनु बायो, यह धेरे amount of electricity तपाईले पठाउनु बायो वाने, की होंचा था, अगी लो बीडियो में आमीले एरे जस्ते, अगी लो जुन बीडियो में एरे आतियो, एन ओड मां गरक की होंचा था, अथा अवा electrolyte काहीं गरक, पुनि मां deposit होंचा नि, deposit अथा liberate होंचा ठीक्छा रा, इलक्टोड मां गरब बस था, तेसे करे तबले थोरे मात्रे पास गरऊनु वह वाने, थोरे मात्रे गरब बस बने घुड़ा, ठीक्छा, जधी धेरे current, तेथी धेरे electrolyte बने बुजने सक्था, सो एला जे के बने सक्था, येदी, यम अमांट अथा यम जे मास अफ इलेक्टोलाइट जून जे क्याथवर में decomposed भा अथा, अधा डिपोजिट भावगो छा तेला मानने हो रहा योज यह आमीले पठागो चार्ज मानने हो अगने यूम विल बी डाइरेकली प्रपरस्टनल विटो क्यो ठीक्छा यो यूम माने हो कि रहिचे दा मास अब सॉब्स्टेंज मास अब सॉब्स्टेंज डिपोजिटेड एड कैथोड ठीक्छा डिपोजिटेड एड कैथोड यह चार्ज भाने गजी क्यो अधा आमीले पठागो चार्ज हो ठीक्छा आमीले पठागो जोटका वनुम न आमीले पठागो जोटका आमीले पठाग यह मैं is iqiyi चार्च बहा हैंगे रहाए है, आम चार्च बहा है, डोलकिंन है, Q1 बहा है है, Q1ा आँ उलल 노래방 одाद मेहा। य सम्याचेकट क्या है 15054 इकार्च बहाँची कि जोने कार्च चार्च था हो आणereal स्टीछ स्टीछ क्लेवाह। त्राकिलीफुल्ट स्था जालेंस स्हेलें ओर अगलोंौ ह्याँ प्यवालिबबुलिच को दाखाता हि क्याल ईपोजिटैस को इत्साई हारifen उजी त्राकिशनी प्युल्च पॉल्स पैपन्बॉद्ट क्याएं पमला09 यो पहलो लोग आया आंच, पहलो लोग मा तपहले यो फर्मला यादगरने बने आंच, बुश्नु फर्म आंच, दोसरो लोग अने के सा भने, if same amount of electric charge is passed through different electrolytes, the mass of substances liberated or deposited are proportional to their chemical equivalents. येले के वने वन्दा येदी तपेली different electrolytes सा ठीक्सा different प्रकार्ग electrolytes सा तेस्मा तपेली equal amount of charge पठाउनु भाया वने के उने रहेचाद the mass of substance liberated or deposited are proportional to their chemical equivalence so chemical equivalence वनेगा आमरो के होथ atomic mass by balance ने यान्द chemical equivalence वनेगा atomic mass by balance में depend हुन्द रहेचा वने जस्तों पुरावर्यो so येदी आमिले याने रिक्ये सबजगरी मने m1, m2, m3 वनेगा masses of substance liberated होँचा वने masses of substance liberated हो वने तेसे गरी e1 मनेगा एसको chemical equivalent e2 मनेगा एसको chemical equivalent e3 वनेगा एसको chemical equivalent हो वने इधर हुजए m1 by e1 is equals to m2 by e2 is equals to m3 by e3 वने रहेचा वने यो बनी रहाँचा ठ्याकि यान्द, the masses of substance liberated or deposited are proportional to their chemical equivalence ठीक्सा ये इधा बनना होजे आप रहेचा येदी ये रिलेशन हो वने अरो substances अरो लिम बने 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 mn by e1a उन्छा सो आमिले के लेखना सकीम m by e is equals to constant o वन्दर लेखना सकीम्छा अथावा m is directly proportional to e o वन्दर लेखना सकीम्छा येवडा constant value उन्छा वन्दर बाज अस्ता वो सो येदी आमिले same amount of electric current pass करीम्वने mass deposited अथावा mass liberated वनेगो directly proportional to the chemical equivalence सो येवा निट्वी त्री वनेको इधारको के उन्दर इशा chemical equivalence मन्दर मानना सकीम्छा ठीक्छा इधारले chemical equivalence मन्दर मानना सो यो आम्रो दुईटा law जरू अब अब इसको बेरिफिकेशन तप्य एरले साजिले गरना सकना उन्छा अल्छा सोपज पोईलो लोगो बेरिफिकेशन आमले क्ये गरना परेवान्दा चार्ज जदे देरे पठाइन्छा तेदे देरे की हुन्छा त्यानेरी deposit हुन्छा क्यारे mass deposit हुन्छा सोपज आमले i is equal to qt को रिलेशन q by t राकिम मने q is equal to i into t हुन्छा अब हैमले charge बढ़ाईम अथा time बढ़ाईम बने charge को यह मान्त बढ़ने रहीछांत हैमले ते इस्टडी यह मान्त पठाइरा आचां तरक्के गणीन्द धेरे time समपठाइम बने ते यानेरी धेरे charge देरे जश्ता मन्छा बोध तरीगानी अपनावन सपनाँ अचा सो तबहले किये गरना हुँँजा बन्दा है यहरी यहडा copper voltmeter लिन्वा आरे यहां फिघर बनाए दियां वहले सबज यहानेरी यहडा voltmeter लिन्वा तबहले यहानेरी यहानेरी rod अरो लिन्वा अनि यहानेरी चार्ज पस्के कार रोगानों फ़ानेरी यहानेरी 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 copper voltmeter the copper voltmeter quarter वानेवा सी absorption शू है copper plate is clean अथा आभक्ण पॉजटिव यहानेरी positiveлючण याने देजे नेगेटिव चार्जर रूँच तपहले के गरना हुँचा वने याने देजी CUS4 शोलूस हां छा सुरु मां ये क्येफण प्लेड जुसा ये क्याथृण प्ल્ट दा तपहले मजाले दुना हुँचा मजाले दुये रे इसको के लिमना चा वेट लिमना टिक WiFizh desav тебеác ये पछे येले सरे बॉलता अमेटरं थाना हुन जा, शुरु मा सबोज, वेट यम धीयारे, यम इनिश्याली वेट यम धीयारे, तेसह पाछी, वेट मेजर गर धारे, तपहले, obviously बनी, after sometime, m1 वेट भेट ना हुन जा, m1 वेट after sometime, एति वेट भेटेंचा, ठीक चा? एति वेट आम ले बेटीं, m1 बनरे बेटिम किनाने यह copper deposit बहा को छा तपाइले चेक गर नू बहाया बहाने सपोज t1 टाइम सम्मा एर्धा m1 deposit बहा को छा t2 टाइम सम्मा एर्धा yom2 deposit बहा को छा ठीक छा t1 टाइम मा m1 amount of copper deposit बहा ठावा weight एर्णू बहा तपाइले m1 वेड़ चा यहाँ त्यस्पाज t1 वेड़ चा बहाने तपाइले की बेटना हुँँच m1 by yom2 is equals to t1 by t2 बेटना हुँच यह ratio जे तपाइले similar बेटना हुँच time मानों सार के बेटना हुँच था तपाइले ratio similar बेटने चापना हुँच तपाइले देरे number of time सम्मा यह experiment repeat गरे राखना सपना हुँच देरे amount of time सम्मा यह M1 M2 मास कपर deposit यहरी राखना हुँच सपाज तपाइले की बेटना हुँच भाने यहाँ एरीक तपाइले current change गराँँच सपाज I1 current हुदा हेरी M1 मास deposit भाए रे I2 current हुदा M2 मास भाए वने M1 by M2 is equals 2 पनी I1 by I2 मादे चापनी M1 is directly proportional to I1 अब यहाँ एरी theoretical graph practical मा तिती राम्र स्वाँच देना है ना सो मझे जोस्ट एक्स्पेन कर देहाँ कि current बढ़ाँ नुगोवाने mass अडिबोजीटिर भाने साहत बढ़ना माले यहाँ कुन देरे खुन धोरे वने अधा बनेगा शाईले स्यम्हीज़ डारिगल प्रपरस्टनल टो IT अथा यहाँ इस डारिगल प्रपरस्टनल टो Q गण देखने है जुन जे अमरो टो अर्कोंचेटी कोरेंटे एरियो शापज एकछोडी तो फीले 1 May और युद्य पूरेंटे पूरेंटे कोणने टो थे अलेक्षारज फॉरेंटे सेशने का ने भी अगार है पुराइट्स अब शेकेंड लोग वेरिफिकेशन सेकेंड लोमा क्ये थिव वन्द हैरी येटी सेम इलक्रिक कोरेंट चाइए इलक्रिक चार्जी पास गरेंच थू डिफ्रेंट इर्ट्रोलाइट्स वन्ए तिधरको मासे शवरुँच ये डायरेक्ली प्रपर्पर्पर्प केमिकल एक्क और प्रिकमाय के क्ये उन्चान तर्प केमिकल एक्किवब्यार्फ्रेंट्स वन्चंता फरों और दका बॉफुर्पर्पर्पर्पर्पर्पर्प लोमास भाइंग अने सिल्वर आव वल्टामीटर सोब purity बानेल यांतेड आउलत्य मात्यू पर्यातृë यूज गर्न हो, याने रिफर है, याने रिफर सिलभर को बछिवेदी द्यिटल स्ट लिणुबा, याने रिफर सप्पर शार्ग भायों, ठयक़्े तापे यहरले कंने हाँ जण impart जण फह आंवा त्सके तो पैंच अने ले पॉजटिव जेल्हां अनी यहला यहली पॉजटिव जोदेल्हां घो dest adapt तो पने हैल आ यह दो सप्हें हमेने यह आशाम्याराई पॉजटिव गणिल्हां और जारह याना इरा इतु इती कोर्णल गारे ऐ बता कारेशा 6 I can सोलुशन रहा यह वड़ा गौपर सोलुशन यह सीव स्वलुशन बायो वहला यह सिल्वर स्वलुशन बाहरा तेट स्व और यह यहाण यहरी ये इस वोल्टामीटर अर्यूज गरैं यहां अगड़ा सेम कॉरिण पास्ट गरियो है यह वड़ा सोलुट सब्सक्राइर शोटॅट्ण टाइम्स अमंगे गरिए गरिए हुं गरिए रहे अमिले ब्लेट मानि अर्फ घेडियों। ठीक्सा रहा आइमीले वेट चेक करिएूं ठीक्सा आमीले में क्यावेटतीम मनन्दा M1 मनें को मास दिपोजिट कौपपर गो मास दिपोजिट वहायो यह एलेक्ट्रिक करेंट पास करदा M1 वहायो यो क्याफ्रोड को मास त्यशे कर यम टू बाने को एजी डीपोजिट बहुजए वह चे तो क्याफ़रोड को मास यंट ना गयो ठीक सा अधवा यंवान मनेको कथी कौपः डीपोजिट बहाया यहां त्यों भायो रही ना यंट्वानेको कथी सिलवर डीपोजिट भाय त्यों गयो वेट तक लेएजीली बेदी आलनोंचा फिक्सव कीकव लिवलेंडस वहनेगे ताब लेनि डॉची दीबजें सैयले ले बेटने हो च वनहें र सब्सक्राइब किसमेड़ फैसद लिवलेंडस दक्रिशसलंब wären मेघ इंब था ध Aryo दीबचेट मेदनी नाति दीबचेली दीबंचेलडस था रसा है एक्ट्रो क्यमीकल एक्विक्वीलेंट बनेको कि रो इलेक्ट्रो केमीकल एक्विवैलेंट आमी ले फर्स्ट लामा इलेक्ट्रो केमीकल एक्विवैलेंट वनारा देखायाती हूं याम इस इकल्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् साथ किव लान गुलम ब्याने यह जब इसदीड सती यह मन्छा से यह कोशहती इस डिफाइन घान शुगें जहां माश अफ सब्स्तरी शुप्स्तेंश liberated, mass of substance, liberated और deposited, liberated और deposited in electrolysis by passage of one column charge, एक column charge लेज़ी, वदिडिपोजिट ग़र छा बनने को राज जी क्यो और हो था इलेक्ट्र कीमिकाल इक्विवेलेंट हो एसको यूनिट वहने क्यों हो था केजी पर कुलम भायो रहा इसको बैलू सबच कॉपपर को लागी एसको बैलू वहने क्यों जाने 3.29 इंड़ 10 दिपार माइनस 7 केजी पर कुलम जो एक कॉलम चार्ज पढ़ान हो वहने 3.29 इंड़ 10 दिपार माइनस 7 केजी कॉपपर से कैथोड माँ डिपोजीट हो रही चा बनने को राजस्तों गर रहे ले ठीक्छा सिल्वर को लागी अब यो वैलू जर्द दीन चा तरह कोईले कहें दिए ना मने यो याद गरी राखो बाशा 1.118 इंड़ 10 दिपार माइनस 6 केजी पर कॉलम हों चा तेसे गरी आइड्रोजन को लागी की हों चा था 1.05 इंड़ 10 दिपार माइनस 11 केजी पर कॉलम हों चा तो ये वैलू जर्द तपाईले याद गरी राखो रहे ज्योस पाई देवला ठीक्छा तो ये शरी आमीले बेटी मियाने री सो एती कुरा एरी सागे बच्छे आमीले केमिकल इक्विवैलेंट रा आमरो सबज E एंड़ Z बिच के रिलेशन चागी छाई नाता E बनेगो chemical equivalent E बनेगो किये आमरो chemical equivalent हो तेशे गरी Z बनेगो किये हो आमरो electrochemical equivalent हो Z बनेगो आमरो electrochemical equivalent हो इधर बिच के relation छगी छाई नहों लाता बनेगो रावा अब सपोज आमिले के सपोज गरीं M1 and M2 बनेगो छी mass of substance liberated mass of substance liberated when same quantity of charge when same quantity of charge Q is passed same quantity of charge Q पास हो दहारी एती लिव मने क्यों जाता यो बनेगो जो अब दुई चाई substance को भायो so M1 बनेगो आमिले Z1 क्ये लेखना सक्छो आमरो formula आनो सार Z1 Q लेखना सक्छो आई ना तेशे गरी M2 बनेगो Z2 Q लेखना सक्छो same amount of charge पठागो छोँनी ता यामिले so योड़ा substance मा यामिले Q amount of charge पठागो दहा एती लिव मरेट बहायो औरको substance मा same amount of charge पठागो दहा M2 लिव मरेट बहायो याम 1 बाई M2 बनेगो की बहायो ता Z1 बाई Z2 उना गवायो आई ना तेशे गरी second law अनो सार केशा आमिले second law अनो सार येदी same amount of charge पठागो बने same amount of charge पठागो बने की उन्जा ता mass सी directly proportional to electrochemical equivalent हुनचा sorry chemical equivalent सांग उनचा so M1 इस directly proportional to E1 ray M2 इस directly proportional to E2 अथवा M1 बाई M2 बनेको is equal to E1 बाई E2 सांग इक्वाल हुनचा इवाची आमरो फैरड एको second law अनो सार बहायो ये आमरो first law अनो सार को कुरा बहायो so यो दोईटालाई जोडेरे एरी मनेके देखिनचा E1 बाई E2 is equal to Z1 बाई Z2 बनेर देख्यो अथवा E is directly proportional to Z1 बनेर देख्यो હીક્ચા ? હીક્ચા ? હીક્ચા ? હંમોગ આજા ? હીક્ચહસ્ય બરેક્હસ્ણલ્તું કહેકેજા ? अबधय ये प्रोपर्परशनलाटी सिंबल अटानेवने याख Z हून्छा यह नेरी याख पनेगोजे कियुत्स प्रेड़ेश कॉंस्टैंटो ठीकशा ये खुराब बुजी राखनु भाया सा फ्लो बुजी राखनु भाया सा क्या भाया सा क्ये बैराखा और को बड़ M2-Livorate Boy, same charge Q पठावदा जोट्सकोई electrochemical equivalent Z2 छाव तेसे करी आमलें के थाचाच्छ दा, M1 is directly proportional to chemical equivalent गणरा थाचा हुआने M2 बढनेगा directly proportional to E2 इना एधी आम ले same amount of charge पठाविंग वणे m1 by m2 is equals to e1 by e2 यहाने निरी m1 by m2 रनेगा z1 by z2 रो रेख लोग रेख दो फुटर रेरी अब इस डिर्ट्लिपार्ट्या जोडे रहने रेख फ़े बाने इस डिर्क्ली पर प्रपर्रोशनलल स्वार स्टर्ण पर्णली फनरी थे फनरे वन यू चौ यह जिए रहर से ratio between chemical equivalent chemical equivalent and electrochemical equivalent electro chemical ratio between chemical equivalent to electro chemical equivalent of substance of substance simple definition I am the f is equal to e by z ratio between e to z इड़ेद बने जaking धाफ सदिर ग्राम इक्विवेलेंट्टा ग्राम एक्विवेलेंट्ट्ट बने वसी की कर ग्राम को टॉन्म में छिंआ और यह तो चुछ ग्राम एक्टिवालिंट रहा ठीक्सा ती बनना हो जाओ अ याने रिएरों शो यह मिजी कोल्श टू जेड क्यू बनना था चाहाँ यह पारडेज को फास्ट लोह आनो शाँ So z is equal to k बहायता yam by qy But k साथ f is equal to e by z छाँ आई नए So याने रिए के लेखना सक्कियो? z बनेगो e by yam उन्चा बनना लेखना सक्कियो Therefore आमेले के लेखना सक्कियो? यह वाल्य याने रिसब्टिजूट कर दिमने e by yam is equal to yam by qy और yam बनेगो के बहायता? eq by ym is equal to e by ym by q1 रभन लेखना स्वाकिन छा e by ym by q1 लेखना स्वाकिन छा एदि if ym is equal to e by ने क्यों उन्छ f is equal to q उना जान छा e रह ym equal by रहे पने unit माई जोस value में equal by ने q रह ym equal उन्छ so faraday's constant को definition उना जान छा you know it's a so faraday's constant ला कोसरी डिफाइन गाना स्वाकिन चाहने faraday's constant is defined as is defined as amount of charge amount of charge required amount of charge required to liberate ठीक सा, amount of charge required to liberate a gram a gram equivalent of a substance during electrolysis ठीक सा, 1 gram equivalent of substance liberate गर्ना कर लाइगी सा, यहां, क्वास यहीं काती amount of charge चाहन छा उन्हाने को राजिक की रहे रहे सा तर paradise constant रहे ठीक्छा, ठीक्छा, so amount of charge required required a 1 gram equivalent, सबोज copper गो लागी copper गो लागी 1 ठीक्षा, e बाने को कर दिङए यह इलेक्टर केमिकल equivalent बाने को 31.5 बान छा, ठीक चा, 31.5 gram, यह जी gram equivalent of substance हेती हुना देशा, and z को value, electrochemical equivalent वहनेगा 0.000329 gram per column होचा, so yof को value के हुना देशा, e by z is equals to 96,500 column आउदर होचा, दाज, one faraday, faraday को बनेगा कोती हुन्जा, farad बनना दे मिले न, 96,500 mol per column बनना सब्चा, column per mol, sorry, column per mol minus 1, यह सरी लेखना सब्चेंचा, ठीक चा, so, एबागाटरोस नम्मर को अनुसार मोह इले define करना कोरने वो बनने, कोसरी इले define करना सब्चा था, ठीक चा, faraday कोंस्टेंट, faraday कोंस्टेंट, as avokadro's नम्मर, avokadro's, avokadro's नम्मर, यह सरी एक्स्पेंच गरना, यहन एक और टॉम में एक्स्पेंच गरना परने को, सरी गरना सब्चा बनने, लेड खी बालन्य पर अबस्टेंट, खी बालन्य पर अबस्टेंट, यहन एक्स्पेंच गरने, to liberate atom एलल की बनन हो जेता बन्दा suppose कुने को balance 3 चा बने ठीक्छा कुने को balance 3 चा तीनोडा electron बाइरा छो अनने को मदद तीनोडा electron हवज उस अचै तीनोडा electron अरवनू परे ओ आईना ताकी हो जै charged less host बनने जस्तो जौा ठीक्छा उसांगा बैलेंस रती चावने एक्सी ये मूंट अफ्ट्रोन सी पास करनो पर electrolysis बोड़ा ताकी तर लीवरेट भष दो याने री बोड़ा किया बना सकिन जावने चार्ज रिक्वाइड टो लीवरेट चार्ज रिक्वाइड टो लीवरेट 1 mole of substance 1 mole of substance और N A atoms of substance N A atoms of substance बने को की हों जो Q is equals to याने इंटो U जब अब मास of N A atoms बुजी आलनों जो यह पुरा सिंपल जा आमेने केमेस्टर में देरे गोरी में यह पुरा મास વ યને એટમ્શ મનેગે ગાજે મોલેકુલર મેગ્લર મેગ્યુલર મેગુલર મેગર મેગુલ મેગીર ય૮ सो यम वानेगा Z क्यों छा आईने अथाबा यम वानेगा आमले क्ये लेखना चाप्यों Z यान A इंटु E वानेगा सब्सक्ति ठीक्चा बड़ M by X वानेगा तो E उन्छा आईने सो आमले क्ये लेखना सब्सक्ति में याने रे आमले येनरी M by X मनेगा E उन्छा बने ठाके यानेरीने M ले उसक्ति परिशा क्यों M by X मनेगा आब एबाई Z मनेगा क्यों छा यान A E उन्छा आईने E उन्छा और E by Z मनेगा और E F बनेगा याफ हो याफ बनेगा यान A इंटु E उन्छा अब एने गो वैलू तबल थाशा देज़ा 6.023 इन्टी पार 23 हो, इवाने गो दो 1.6 इन्टी पार मैनस 99 हो, आई ना, सो यो वैलू कोथी आमने रेज़ा दिया, 96500 कुलाम आमने रेज़ा, एक्सा, यो वैलू तबल बुझनु गोवाला, सो त्यत्ती गारो कीवनी छाई ना आई ना, सब पे तबले कोरना सक्या आना, जो फेर एक्सेटी माया पुझा जाए दिया चो, फेरेड़ेज कॉंस्टेंट एज, एवा गाट्रेज नाम्मर एने, शो आमिले यक्स लाएजे, बैलेंसी बनार मानिम बने, देन, एक्स इलक्ट्रोन्स, आप्टू पास थूद वान एटोम लिवरेट गरना सक्या छा, चार्ज रिक्वार्ट लिवरेट वान मोल अप्स्टेंज बने, जिक्या होंच, यान ए इन्टू ई होंच, एवडा एलक्ट्रोन्स, एवडा लिवरेट गरना को लागी, तबले यक्स इ पास गरना पर छा वाने, यान एवडा वारेट गरना कोथी चाहिए, यान ए इन्टू यक्स इ चाहिए, अब मास अफ यान ए एटोम्स बनेगो जी की होता, मोलिक्युलर मास बनेगो बनेगो अब फैररेज लोको अनुसार, याम इजी गस्टू जेड की होंच, अब यान एरी आमिले, क्यू बोट हामा की राखि एदिये यान, M by x is equal to Z, यन ए E हुन्छ, जो M by x ला मोले E लेखना सक्छू, अब यान ए बनेगो की होंच, ता, Z, यन ए, E बनेगो होंच, अब E by Z मोले, अब Z लापन ये था बोट हे ले दिये बनेगो F होंच, F बनेगो यन E इन्टू E हुन्छ, ठीक्छा, यान इस एप्लिकेशन्स अरुत पॉल्णा सक्किया आनोंच, जोसते ही, इलेक्ट्र प्लेटिंग को एप्लिकेशन मां यूज उन्छ, खिक्छा, आमरो सुन मन्दा काम चाहिने, और आयमा डॉर चाहिने बनावनू परेवने, तेसे गरे बिभीनने केमिकल्स अरू बनावनोंको ल आईना, तेसे गरे गैसे सरूब बनोंको लागी, कैपाशीटर सरूब बनोंको लागी यूज बाईर आनोंच, जबेवनले, जेनरली, सो एही कुरा आरो, देरे कारो क्या के चेह येना, तब यू व्यालू जरू याद गरनू परो, तो आमरो फार्मूला जरू याद पॉमेंट गरना शक्ना उन्च तेसे गरी तप एर ले जाए 9849595895 ना पनी कॉल गर राखना कोईरी जरू राखना शक्ना उन्चाए स्वाज अगलाग एतिनी थेंक फर वाज